हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, अगर आप भी Bihar Police की तैयारी करते हैं, Bihar Police में आपको जाना है और अपना तैयारी अब ज़ोर शोर से कर रहे हैं, तो मैं कहूँगा कि और भी ज़ोर शोर से तैयारी कर दीजिए, क्योंकि बिहार सरकार में दो अलग अलग जो है विभाग के लिए Bihar Police में भर्ती निकाले जाने के लिए यहाँ पे जो कैबिनेट है उसमें इसको मंजूरी मिल गया है। तो इतना समझ लीजिए कि अब जो है भर्ती यहाँ पे होने वाला है। तो ऐसे में हम आपको बताने जा रहे हैं कि जो बिहार सरकार की दो भर्ती है, वो दोनों भर्ती के बारे में आपको हम क्लियर करके बताएंगे कि कौन से पोस्ट पे कितना भर्ती होगा। साथ ही साथ इसमें अगर आप इंटर पास हैं तो आपको जो है फॉर्म फिल करने का मौका मिलेगा और फॉर्म जो है पूरी तरह से ऑनलाइन मोड में फिल होगा। तो इसलिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर ज़रूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ भाई को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मेरे पास एक पेपर का कटिंग है, इसको आप हिंदुस्तान, दैनिक भास्कर या फिर प्रभात खबर कहीं से भी वेरीफाई कर सकते हैं। इसमें आप देखेंगे तो साफ-साफ कहा गया है कि Bihar Police में पचहत्तर हज़ार पाँच सौ तैंतालीस पदों पे भर्ती ली जाएगी। तो ये भर्ती जो है एक बार में नहीं आएगी, इस बात को समझिएगा, क्योंकि इसमें जो है अलग-अलग डिपार्टमेंट में भर्ती होगा। तो इसमें हम बात कर लेते हैं कि कहा गया है कि केवल अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पदों पर सीधी भर्ती होगी, जिसमें आपका जो भी सब इंस्पेक्टर होते हैं, ड्राइवर कांस्टेबल, कांस्टेबल या फिर हवलदार होते हैं, इन पदों पे भर्ती ली जाएगी। तो ये भर्ती जो है एक बार में नहीं आएगी। जैसे कि यहाँ पे साफ-साफ कहा गया है कि मंजूरी तो दे दिया गया है, लेकिन भर्ती एक बार नहीं कराई जाएगी, चरणवार यानी कि अलग-अलग जो है स्टेज में ये भर्ती आएगी और उसके बाद आवेदकों को जो है फॉर्म फिल करने का मौका मिलेगा और उनको जो है सेलेक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पदों पे सीधी भर्ती होगी। अब इसके बाद बिहार सरकार, आप सभी जानते हैं कि इमरजेंसी में सेवा देने के लिए 112 हेल्पलाइन नंबर जारी किया हुआ है, जिसमें बहुत सारे जो है कर्मियों की कमी है, मतलब बहुत सारे पुलिस हो गए या फिर बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कि इसमें काम करेंगे, उनका जो यहाँ पे कमी है। तो उसको लेकर यहाँ पे देख सकते हैं कि सत्ताईस हज़ार के समथिंग जो है पदों पे भर्ती निकाले जाने की बात कही गई है कि जो इमरजेंसी सेवा है उसको सही ढंग से चलाने के लिए लगभग सत्ताईस हज़ार पदों पे भर्ती निकाली जाएगी। तो ये भर्ती जो है दो बार में होगी। देखिए यहाँ पे क्लियर करके बताया गया है कि दो बार में होगी। पहली बार में यहाँ पे अठहत्तर से आठ पदों पे भर्ती निकाली जाएगी और इसको भर लेने जाने के बाद फिर दूसरी बार यहाँ पे उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी पदों पे भर्ती निकाली जाएगी। तो इस तरह से टोटल जो आपका भर्ती होगा पचहत्तर हज़ार के समथिंग आपका भर्ती यहाँ पे होने वाला है। तो यहाँ तक मैंने आपको समझा दिया। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि कौन से पोस्ट के लिए क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगे जा सकते हैं। तो देखिए, मैंने आपको बताया कि इसमें आपका एसआई, जैसे कि सब इंस्पेक्टर जिसको अब हम दरोगा भी बोलते हैं, तो दरोगा के लिए आप सभी जानते हैं कि अगर आपने ग्रेजुएशन पास आउट कर लिया है, जैसे कि आपका बीए, बीएससी, बीकॉम वगैरह वगैरह होता है या फिर बीटेक वगैरह वगैरह, मतलब इसके बराबर कोई भी आपने कोर्स कर रखा है तो आप जो इसमें फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ड्राइवर कांस्टेबल की हम बात करें तो अगर आपने इंटर पास कर लिया है तो आपको मौका मिलेगा। साथ ही साथ कांस्टेबल के लिए भी इंटर पास आप हैं तो आपको मौका मिलेगा। हालांकि ड्राइवर कांस्टेबल में एक ड्राइविंग लाइसेंस भी आपसे मांगा जा सकता है। हवलदार के लिए भी I think आपको ग्रेजुएशन ही मांगा जाता है। तो ये सारे मतलब एजुकेशन क्वालिफिकेशन होते हैं। ERSS वाला हम बात करें जो कि डायल एक सौ बारह हेल्पलाइन नंबर में काम करेंगे, उसके लिए भी इंटर पास मांगे जा सकते हैं अगर कांस्टेबल के पदों पर भर्ती ली जाएगी तो। और उससे आगे का कोई पोस्ट के लिए भर्ती लिया जाता है तो उसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन निर्धारित किए जाएंगे, जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा उस समय आपको क्लियर करके बताया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसका भर्ती कब तक आएगी। तो देखिए, आप सभी को हम बता दें कि जो भी अपडेट आया हुआ है ये जो है कैबिनेट के द्वारा ही आया हुआ है, क्योंकि बिहार के जो मुख्यमंत्री है माननीय श्री नीतीश कुमार जी, उनके द्वारा कैबिनेट में जो है इन पदों को मंजूरी दिया गया है और कहा गया है कि इस पे जो है जल्द से जल्द भर्ती अब ली जाएगी, यानी कि मंजूरी मिल जाने के बाद उसके बाद बोर्ड को दिया जाएगा और बोर्ड जो है अपने हिसाब से इसका सिलेक्शन प्रोसीजर कराया जाएगा। तो उन्होंने इसमें क्लियर नहीं कहा कि ये भर्ती जो है कब तक ली जाएगी, यानी कब तक ये भर्ती आएगी, लेकिन इतना समझिए कि ये भर्ती जो है जल्द आने वाला है। मेरे एक्सपीरियंस के अनुसार इतना समझिए कि ये भर्ती जो है जनवरी में हो सकता है कि इसका जो पहला चरण का भर्ती है इसमें से जो भी पोस्ट होंगे, मतलब दस हज़ार के लगभग जो यहाँ पे या फिर आठ हज़ार के लगभग जो है भर्ती यहाँ पे निकाली जा सकती है। तो आप तैयार रहिए, अगर आपको भी Bihar Police में जाना है, आप वर्दी का चाह रखते हैं तो आपके लिए जो है बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी होने वाला है। तो उम्मीद करते हैं कि मैंने आपको सारा जानकारी क्लियर करके बता दिया और इसके लिए जो है पूरी तरह से ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म फिल करने का मौका मिलेगा। आपको मतलब ऑफलाइन का कोई चक्कर नहीं लगाना होगा, आप घर बैठे ही ऑनलाइन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो जैसे ही इसके रिगार्डिंग कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होता है, भर्ती शुरू हो जाता है, तो हम आपको सबसे पहले अपडेट देने की कोशिश करेंगे। तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ भाई के साथ जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।